हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number seventy seven B, जो कि तेईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों EVS. और आज हम पढ़ेंगे हमारी टेक्स्ट बुक लुकिंग अराउंड से unit twelve work we do. यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। बच्चों, हमने पाठ Work We Do में अब तक विभिन्न सामुदायिक कार्यकर्ताओं के बारे में पढ़ा। हमने उनके विभिन्न कार्यस्थलों एवं औजारों के प्रयोग में समझा। अब हम जानेंगे कि दैनिक कार्यों में समय का प्रबंधन यानी टाइम मैनेजमेंट क्यों आवश्यक है। बच्चों, यदि हम समय के अनुसार काम नहीं करेंगे तो ऐसे बहुत से काम हैं जो समय से पूरे नहीं हो पाएंगे। समय के सदुपयोग से ही हम अपना काम कम से कम समय या सही समय से पूरा कर पाते हैं। बच्चों, आज हम समय की महत्ता और उसके सदुपयोग के बारे में जानेंगे। यानी इस वर्कशीट के थ्रू हम ये जानेंगे कि हमें टाइम का बहुत ज़्यादा टाइम की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करनी चाहिए, टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहिए और अपना हर समय हम हमें कुछ ऐसे काम करने चाहिए जो हमारे लिए उपयोगी हों और हर काम को अपने टाइम पर ख़त्म करना चाहिए। अब देखिए, पहला प्रश्न है कि बच्चों, कुछ गतिविधियां नीचे चित्रों द्वारा दर्शाई गई हैं। इन गतिविधियों को आप अपने दैनिक जीवन में किस समय कर आ, किस समय पर करते हैं, अपनी कॉपी में लिखिए। देखो, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखा रखी हैं, तो ये सारी चीज़ें आप किस समय करते हो, किस टाइम पे करते हो, वो लिखना है। आपके लिए एक उदाहरण भी दिया गया है, जैसे कि सुबह उठना, तो आप लिखेंगे मैं रोज़ सुबह छः बजे उठता हूँ। नहाना, तो आप लिखेंगे मैं रोज़ सुबह, जितने टाइम आप नहाते हैं वो लिख देंगे इतने बजे, फिर यहाँ पे नहाता हूँ। ठीक है, कैसे लिखेंगे चलिए मैं लिख कर दिखाती हूँ। तो आप दूसरे चित्र के लिए क्या लिखेंगे कि मैं रोज़ सुबह आठ बजे नहाता हूँ। तीसरे चित्र में बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, मैं रोज़ सुबह डैश बजे स्कूल जाता हूँ। आप जितने बजे जाते हैं वो लिख देंगे। चलिए मैं लिख कर दिखाती हूँ आपको। ठीक है, तीसरी तस्वीर के नीचे आप लिखेंगे मैं रोज़ सुबह नौ बजे स्कूल जाता हूँ। फोर्थ में बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप कितने बजे पढ़ते हैं वो लिखेंगे। चलिए ये भी मैं लिखकर आपको दिखाती हूँ। आप लिख देंगे मैं रोज़ सुबह चार बजे पढ़ता हूँ। पाँचवें में यहाँ पे खेलना है, तो आप लिख देंगे मैं पाँच बजे खेलता हूँ, या जितने समय भी आप खेलते हो उस टाइम लिख देंगे। और छठे में क्या है कि मैं रोज़ सुबह की जगह आ जाएगा रात, और कितने, मान लो आप दस बजे सोने जाते हैं तो दस बजे सोता हूँ। चलिए ये भी मैं लिख कर दिखाती हूँ आपको।
तो लास्ट वाले में आप लिखेंगे कि मैं रोज़ रात को दस बजे सो जाता हूँ, लेकिन अगर आप लड़की हैं तो फिर आप लिखेंगे जाती हूँ। ठीक है, अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें लिखा हुआ है कि समय के सदुपयोग से ही हम कुशल और अनुशासित बनते हैं। यानी अगर हम समय का सही तरीके से उपयोग करते हैं तो हम काफ़ी ज़्यादा कुशल बन जाते हैं। समय के महत्व को और अच्छे से समझने के लिए गीता और गौरव की कहानी नीचे दी गई है। कहानी से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। तो चलिए पहले हम इस कहानी को पढ़ लेते हैं। गीता और गौरव दोनों भाई बहन एक ही स्कूल में पढ़ते थे। गीता अपने सभी कार्य समय पर पूरा करती थी, जैसे कि सुबह समय से उठना, नहाना, स्कूल जाना, पढ़ाई करना, खेलना इत्यादि। लेकिन गौरव पूरे समय केवल खेलता ही रहता था। यानी गीता काफ़ी ज़्यादा समझदार है और समय के महत्व को समझती है, जबकि गौरव कोई भी काम अपना टाइम पे नहीं करता है। गौरव के इस व्यवहार को देखकर उसके माता-पिता भी उसे समझाते थे और पढ़ने के लिए कहते थे, परंतु फिर भी गौरव उनकी बात पर ध्यान ना देकर केवल खेलने में अपना समय व्यतीत करता था। अब वार्षिक परीक्षा का समय नज़दीक आ गया था। परीक्षा से एक दिन पहले गौरव बाहर खेल रहा था। उस दिन मौसम बहुत ख़राब था। गीता ने गौरव को बुलाया और समझाया कि इस मौसम में बिजली जा सकती है, जिसके कारण तुम शाम को पढ़ाई नहीं कर पाओगे। लेकिन गौरव ने गीता की एक ना सुनी। बारिश आने लगी और तभी पूरे गांव की बिजली चली गई। देखो, गीता ने समझाया कि गौरव तुम अभी पढ़ लो, क्योंकि शाम को क्योंकि मौसम ख़राब है तो बिजली जा सकती है, फिर तुम नहीं पढ़ पाओगे। पर गौरव ने गीता की बात नहीं मानी। फिर क्या हुआ कि बारिश आने लग गई और बिजली चली गई। गौरव रोते रोते घर आया और कहने लगा कि अब मैं पढ़ाई कैसे करूँगा। गौरव के मम्मी पापा ने कहा कि हमने तुम्हें कितनी बार समझाया, लेकिन तुमने हमारी बात नहीं मानी। गौरव ने रोते हुए कहा कि अब वह भविष्य में अपना समय कभी व्यर्थ नहीं करेगा। थोड़ी देर बाद बिजली आने पर गीता ने गौरव की पढ़ाई में मदद की और अगले दिन वे दोनों परीक्षा देने स्कूल गए। तो आपने देखा कि गौरव किस तरीके से समय पे अपना काम नहीं करता है और काफ़ी लापरवाही करता है, जिस वजह से उसे दिक्कत का सामना करना पड़ता है। वहीं गीता अपने सारे काम समय पे करती है और इसलिए उसे किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होती है। अब इसके बाद चलो हम कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। पहला है कि गौरव अपना समय कैसे व्यतीत करता था, तो आप लिखेंगे खेलने में।
पहले प्रश्न का आप आंसर क्या लिखेंगे? खेलने में। दूसरा प्रश्न है कि गीता ने गौरव को क्या समझाया था? तो चलिए इसका आंसर मैं लिखकर दिखाती हूँ। तो देखिए, दूसरे प्रश्न का आप आंसर लिखेंगे कि गीता ने गौरव को समझाया कि शाम को बिजली जा सकती है, इसलिए तुम दिन में ही पढ़ लो। पर क्या गौरव ने गीता की बात मानी थी? तो नहीं, गौरव ने गीता की बात नहीं मानी थी। तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देंगे दूसरे प्रश्न का उत्तर। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, जिसमें हमसे पूछा है कि समय का सदुपयोग ना करने के कारण गौरव को क्या परेशानी उठानी पड़ी। चलिए इसका आंसर लिखते हैं। तो तीसरे प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि गौरव अपनी परीक्षा के लिए पढ़ाई नहीं कर पाया था क्योंकि बिजली चली गई थी और इसलिए वो बहुत परेशान हो गया था कि अब वो पढ़ाई कैसे करेगा। हालांकि बाद में गीता ने उसकी मदद कर दी थी, पर पहले वो पढ़ाई नहीं कर पाया था। फिर चौथा प्रश्न है कि मम्मी पापा किसको समझाते थे और क्यों? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको लिख के दिखाती हूँ। तो चौथे प्रश्न का आप आंसर लिखेंगे कि गौरव को, क्योंकि गौरव बहुत लापरवाह था। तो मम्मी पापा गौरव को समझाते थे क्योंकि गौरव बहुत ही ज़्यादा लापरवाह था। अगला प्रश्न है पांचवा कि आपने इस कहानी से क्या सीखा? तो हम आपने क्या सीखा कि हमें समय का सदुपयोग हमें समय का सदुपयोग करना चाहिए। ठीक है, हमने यही सीखा कि हमें समय का सदुपयोग करना चाहिए और समय को बर्बाद बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अब इसके बाद हमें एक एक्टिविटी करना है कि घर में उपलब्ध कागज़ों या गत्तों की सहायता से घड़ी बनाएं, जैसे कि हमने बनाई है, और अपने टीचर के साथ साझा कीजिए। तो देखिए ये है, ये घड़ी है, आप ऐसी कोई घड़ी बना सकते हैं और इसकी पिक्चर को अपनी टीचर के साथ शेयर करेंगे। आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों को बताएं कि किस कि समय से काम करना जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। तो आप ज़रूर बच्चों को बताइए कि समय हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और जीवन में हम सभी को समय का सम्मान करना चाहिए और हर काम समय पे ही करना चाहिए। तो बच्चों ये थी आज की हमारी E V S की वर्कशीट। I hope आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.